हेलो फ्रेंड्स, अगर आप दो मंजिला मकान बना रहे हैं और कंफ्यूज हैं कि मैं अपने प्लिंथ बीम का क्या साइज रखूं और प्लिंथ बीम में कौन सा सरिया यूज करूं, तो आप ये वीडियो पूरी देखें। प्लिंथ बीम के रिगार्डिंग आपकी जो भी क्वेरी है वो 100% सोल्व हो जाएगी, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं दो मंजिला मकान में प्लिंथ बीम का क्या साइज रखना है और सरिये की डिटेल विस्तार से बताने जा रहा हूं। इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो में जरूर बने रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। फ्रेंड्स, सबसे पहली बात तो यहां एक कंडीशन है कि इस वीडियो में मैं जो भी रूल्स बताऊंगा वो सिर्फ प्लिंथ बीम पर तभी अप्लाई होंगे अगर आपके कॉलम का डिस्टेंस मींस एक कॉलम से दूसरे कॉलम की दूरी मैक्सिमम 16 फीट तक है। अगर इससे ज्यादा है तो आप ये रूल कृपया फॉलो न करें। पर अगर आपके कॉलम का डिस्टेंस 16 फीट के अंदर है तो आप बिना किसी झिझक के, बगैर किसी टेंशन के इन रूल्स को फॉलो कर सकते हैं, जो बातें मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो आज इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं नंबर 1, 2 स्टोरी हाउस के लिए प्लिंथ बीम का साइज क्या रखना चाहिए। नंबर 2, प्लिंथ बीम में सरिया कैसे देना है। नंबर 3, प्लिंथ बीम में स्टीरअप्स यानी कि रिंग्स, जिन्हें हम लेटरल टाइज भी कहते हैं, उनकी Reinforcement डिटेल क्या रहेगी। और नंबर 4, दो मंजिला मकान के प्लिंथ बीम में हमें कौन से ग्रेड का कंक्रीट यूज करना चाहिए। तो इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। नंबर 1, कभी भी आपके बीम का साइज 9 इंच बाई 9 इंच से कम नहीं होना चाहिए दो मंजिला मकान में। नंबर 2, IS code 456-2000 के अकॉर्डिंग प्लिंथ बीम में सरिये का डाया 12 एम एम से कम आपको नहीं रखना चाहिए। नंबर 3, प्लिंथ बीम में 4 बार से कम नहीं होने चाहिए। नंबर 4, प्लिंथ बीम में स्टीरअप्स के बार का डाया कभी भी 8 एम एम से कम नहीं रखना है। नंबर 5, स्टीरअप्स की हुक लेंथ भी 75 एम एम से कम नहीं होनी चाहिए। और नंबर 6, एज पर IS code 456-2000 आपके स्टीरअप्स की मैक्सिमम स्पेसिंग यानी कि रिंग्स टू रिंग्स डिस्टेंस कभी भी 12 इंच यानी कि 300 एम एम से ज्यादा न हो। ये 6 पॉइंट तो आपको दो मंजिला मकान में प्लिंथ बीम देते हुए जरूर ध्यान में रखने हैं। आइए अब मैं आपको बताता हूं कि प्लिंथ बीम का क्या साइज रहेगा और इसमें Reinforcement कैसे देनी है दो मंजिला मकान के लिए। नंबर 1 है 2 स्टोरी हाउस के लिए प्लिंथ बीम का साइज क्या देना है। तो आपके प्लिंथ बीम का साइज रहेगा 9 इंच बाय 12 इंच, 9 इंच चौड़ाई और 12 inch depth. Second, 2 storey house के प्लिंथ बीम में स्टील क्या रहेगा। तो प्लिंथ बीम में आप सरिया दो तरीके से प्रोवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट मेथड, आप प्लिंथ बीम में 4 बार दे दो, दो टॉप में 12 एम एम के और दो बॉटम में 12 एम एम के। या फिर सेकंड मेथड ये है कि आप बीम में 5 बार दो, दो टॉप में 10 एम एम डाया के और 3 बॉटम में 12 एम एम डाया के। कैसे भी रखो, ये आपकी मर्जी है।
थर्ड है स्टीरप्स की डिटेल। स्टीरप्स का बार डाया आपको 8 mm रखना है और स्टीरप्स में सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग रखनी है 150 mm मींस 6 इंच। और स्टीरप्स की हुक लेंथ कम से कम 75 mm रखनी है। ये वाली लेंथ जो अंदर की तरफ मुड़ी हुई है, ये दोनों लेंथ। और क्लियर कवर रखना है कम से कम 35 mm। फोर्थ, दो मंजिला मकान के प्लिंथ बीम में कंक्रीट ग्रेड कौन सा यूज करना है, यानी कि कंक्रीट मिक्स रेशो। तो अकॉर्डिंग टू IS code 456 2000 आपके प्लिंथ बीम में कंक्रीट ग्रेड M20 यानी कि एक डेढ़ तीन के मिक्स रेशो से कम नहीं होना चाहिए। ज्यादा कर लो पर इससे कम ग्रेड का कंक्रीट आपको प्लिंथ बीम में कभी भी यूज नहीं करना चाहिए। और मैं सजेस्ट करूंगा कि आप हमेशा ब्रांडेड कंपनी का स्टील Reinforcement ही यूज करें, जैसे टाटा, सेल या जिंदल वगैरह का। ये स्टील महंगा नहीं पड़ता, बस ये हमारा वहम रहता है क्योंकि ये कंपनी इनका ट्रांसपोर्टेशन चार्ज नहीं लेती और माल को घर तक पहुंचा कर देती है और हम सोचते हैं कि ये महंगा है, बात वहीं पड़ जाती है। अब मैं आपको प्लिंथ बीम के तीन मोस्ट इंपोर्टेंट प्रो टिप्स देना चाहूंगा। नंबर वन, हमेशा आप प्लिंथ बीम को ग्राउंड लेवल से कम से कम डेढ़ फीट ऊंचा रखकर चलें ताकि बरसात का पानी घर में एंटर न कर सके। नंबर टू, हमेशा प्लिंथ बीम के टॉप में कम डाया का बार और बॉटम में बड़े डाया का बार ही यूज करें। और नंबर थ्री, प्लिंथ बीम में स्टीरप्स के स्टील Reinforcement का ग्रेड कभी भी एफ ई चार सौ पंद्रह से कम न हो और मेन Reinforcement का स्टील ग्रेड एफ ई पांच सौ और एफ ई पांच सौ पचास से कम न हो। हमेशा इसके लिए high strength deformed bar use करें। तो ये थी कुछ प्रो टिप्स। तो I hope कि अब आपकी प्लिंथ बीम को लेकर सभी कंफ्यूजन 100% क्लियर है। आप बिंदास बिना किसी से पूछे वीडियो में बताए गए रूल्स को फॉलो कर सकते हैं एक दो मंजिला मकान के लिए। आपको कभी भी इन फ्यूचर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर फिर भी आपकी कोई समस्या या परेशानी है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको तुरंत रिप्लाई दिया जाएगा। और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, ताकि हमें आपके लाइक से ये पता चलता रहे कि हम आपकी समस्या को दूर कर पा रहे हैं और ऐसे ही हम आप लोगों के लिए यूजफुल वीडियोस लाते रहें। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना या न करना ये आपकी इच्छा है। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्द मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड एक और बेहतर जानकारी के साथ। तब तक के लिए विदा लेना चाहूंगा। Thanks for watching, have a nice day.